हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Naresh YouTuber पर। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए नए साल में करें हल्दी का अचूक उपाय, कभी नहीं होगी धन की कमी, हो जाएंगे मालामाल। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, कमेंट में लिखे जय माता दी और हमारे चैनल Naresh Youtuber को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे आने वाली सभी वीडियोस को देखने के लिए। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। यह तो आप जानते ही है कि नया साल आने वाला है और आप चाहते होंगे कि नया साल खुशियां से भरा हो और मां लक्ष्मी की कृपा से धन की कमी जरा भी कमी न पड़े। ऐसे में आप चाहे तो हल्दी के अचूक उपाय करके अपने नए साल को खुशियों से भर सकते हैं। शास्त्रों में हल्दी के महत्व को विस्तार से बताया गया है। मांगलिक कार्यों से लेकर शुभ कामों में हल्दी का इस्तेमाल जरूर होता है। वहीं दूसरी ओर ज्योतिष शास्त्र में भी हल्दी का विशेष महत्व है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हल्दी का इस्तेमाल करके व्यक्ति सुख समृद्धि के साथ जीवन में तरक्की की सीढ़ियां चढ़ सकता है। इतना ही नहीं, हल्दी का संबंध भगवान बृहस्पति और मां लक्ष्मी से है। ऐसे में नए साल में हल्दी से कुछ खास उपाय करके व्यक्ति पूरे साल खुशियों के साथ बिता सकता है। इसके साथ ही जीवन की हर परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा। जो हल्दी का उपाय आप कर सकते हैं वह आपको नए साल में पड़ने वाले पहले शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी की विधिवत पूजा करके कर सकते हैं। इसके साथ ही एक चांदी के सिक्का लें और उसमें थोड़ी सी हल्दी लगाकर लाल रंग के कपड़े से बांध लें। इसके बाद इसे अलमारी, लॉकर या फिर पैसा रखने वाले स्थान में रख लें। अगर आप तरक्की के लिए उपाय चाहते हैं तो नए साल में पड़ने वाली अष्टमी तिथि के दिन सुबह सभी कामों से निवृत्त होकर स्नान आदि करके साफ सुथरे वस्त्र धारण करके पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठ जाएं। इसके बाद माता लक्ष्मी की विधिवत पूजा करें और फिर काली हल्दी की एक गांठ अर्पित करें। पूजा करने के बाद इसे पैसों वाली जगह पर रख लें। ऐसा करने से घर में कभी भी पैसों की कमी नहीं होगी और दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की होगी। एक उपाय और भी है वास्तु दोष के लिए। इसके लिए नए साल के पहले दिन घर के मुख्य द्वार से लेकर पूरे घर में हल्दी के पानी का छिड़काव कर दें। ऐसा करने से मां लक्ष्मी आपके घर जरूर आती है। इसके साथ ही घर के वास्तु दोष, नकारात्मक ऊर्जा से मुक्ति मिल जाएगी। आप चाहे तो इस उपाय को रोजाना अपना सकते हैं। अगर आप हल्दी के यह उपाय नए साल में करते हैं तो आपको और आपके परिवार को मालामाल होने से कोई नहीं रोक सकता है। आपको अगर हमारी वीडियो मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए नए साल में करें हल्दी का अचूक उपाय, कभी नहीं होगी धन की कमी, हो जाएंगे मालामाल। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल Naresh Youtuber को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Thank You दोस्तों।